राजा दश्रत ने कैकेई की बात मानी, भले राम को वनवास हुआ, लेकिन मानी ना, भले यस, मैंने कहा सीता माता की बात को राम चंदर जी ने मानी, भले हिरन की पीछे जाना पड़ा, रामण से लड़ना पड़ा, मानी ना, मंदूदरी की बात रामण ने नहीं मानी, मरना पी बड़ा आज तक जलना पड़ता भाई साथ तो मेरा पतियों से निवेदन की बुद्धी मत लगाओ जो कहें तुरंद मान लिया करो कोई तना पालो ही मत ने तो जन्नम भर जलोगे और मरोगे भाई साथ मैं सच बताता हूँ धड़कन फिल्म में बहुत गलती कर दी ती डाइरेक्टर ने जब अक्षय कुमार का नाम राम और सुनील शेटी का नाम देव था दोनों मिलकर राम देव बने तो साला शिल्पा शेटी का नाम भी अंजली की जगह पतंजली रखना था ना जब बिना गलती के सोरी बोलने के आदक पड़ जाए तो फिर उसे काम्याब पती बनने से कोई नहीं रोक सकता यार मेरी सारी उमर यही कहते हो निकल गई कि मैं लड़ नहीं रही मेरी आवाज यह उच्छी है अरे मैं तुझे कह रही हूं ना बहुत फरक पड़ता है मेडिटेशन से तु मुझे देख मैं कितनी काम हो गई हूँ सुनो खाना में क्या बनारी हूँ आपके खांदान ने या धाबा फोल गे रखके जो खाने में क्या बनारी हूँ अच्छे अच्छे स्टेटस लगाने से पहले उन लोगों को ब्लॉग जरूर कर दिया करो जो लोग तुम्हें अच्छे से जानते हैं जब रिचार्ज के पैसे बढ़ा बढ़ा कर हमारे रुपैसे अपने बेटे की शादी करनी थी बहुत सारी खोजों के बाद अब पता चला है कि पती-पत्नी की लडाई की मुख्य वजह है पंडित क्योंकि इसी ने फेरों के समय आग में घी डाला था मित्रों बड़ी महरवानी होगी पोस्ट को जाननू समझकर समय दे दिल को लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें ये जो चार पांस लोग मेरी सारी रिल्स और स्टोरी लाइक करते हैं न दिल करता है इनके अपने सारी प्रॉपपर्टी नाम कराता है लेकिन पहले मेरे नाम भी तो हो आपका दिल बहुत बड़ा है थोड़ी जगय चाहिए थी वो क्या है ना की भैस पाहम ने रूए कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती हां कभी-कभी बेजती जरूर हो जाती है ये वगवान जो मुझे भूल जाए उसका मोबाईल तोट जाए उसका चार्जर जाए और उसकी सिम लॉग हो जाए एक उल्लू ही एका कब्द है जिसे बोलने पर मुझ उल्लू जाएका बन जाता है बड़ी जल्दी ताय करके देखा देखो लग रहे हो ना उल्लू जाते